नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बड़ी खबर आरजेडी से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के हनुमान कहे जाने वाले उनके बेहद करीबी bhola yadav को कोर्ट की तरफ से जमानत मिल चुकी है। आपको बताएं कि बीते दिनों bhola yadav के विभिन्न ठिकानों पर छापेमारी की गई थी। ये छापेमारी सीबीआई की टीम के द्वारा हुई थी और ये पूरा मामला रेलवे घोटाले को लेकर हुआ था, जहां पर bhola yadav को छापेमारी के बाद गिरफ्तार कर लिया गया था। ऐसा माना जा रहा था कि रेलवे का घोटाला लालू प्रसाद यादव के रेल मंत्री रहते हुए किया गया, जहां पर कई लोगों से जमीन और कई तरह की प्रॉपर्टी पर साइन कराया गया और उनके बदले उन्हें नौकरी दी गई थी। दरअसल रेलवे भर्ती घोटाले में सीबीआई द्वारा गिरफ्तार किए गए राजद के राष्ट्रीय महासचिव bhola yadav को बुधवार को जमानत मिल गई है। जमीन के बदले रेलवे में नौकरी देने के मामले में सीबीआई ने उन्हें 27 जुलाई को गिरफ्तार किया था। उन्हें दिल्ली के विशेष अदालत ने जमानत दी है। bhola yadav को लालू का बेहद करीबी माना जाता है। साल 2004 से 2009 तक लालू जब यूपीए सरकार में रेलवे मंत्री थे तो भोला प्रसाद यादव उनके ओएसडी थे। bhola yadav पर आरोप है कि राजद प्रमुख lalu yadav की रेल मंत्री रहते हुए नौकरी लगवाने के नाम पर कई लोगों से उन्होंने जमीन लिखवाई थी। सीबीआई ने इसी मामले में जांच के बाद लालू परिवार के कुछ सदस्यों के साथ 15 लोगों पर प्राथमिकी अंकित की है। सीबीआई ने bhola yadav को सभी मामलों में लालू का राजदार मानकर गिरफ्तार किया था। 27 जुलाई को bhola yadav के घर पर सीबीआई की रेड पड़ी थी। अ, कई जरूरी कागजात के मिलने की संभावना जताई गई थी, हालांकि इस पर कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई थी। और उसके बाद bhola yadav को लालू प्रसाद यादव का सबसे बड़ा राजदार मानकर सीबीआई ने गिरफ्तार किया था। लेकिन वहीं अब बड़ी अपडेट सामने आई है, जहां पर दिल्ली की विशेष अदालत ने भोला प्रसाद यादव को जमानत दे दी है। इतना ही नहीं, इस रेलवे भर्ती घोटाले में लालू परिवार को भी घसीटा गया। लालू परिवार के कई लोगों पर प्राथमिकी दर्ज की गई। राबड़ी आवास पर छापेमारी की गई थी। लालू प्रसाद यादव की बड़ी बेटी मीसा भारती के सरकारी आवास पर दिल्ली में छापेमारी हुई थी। इस पूरे रेलवे भर्ती घोटाले में bhola yadav का नाम सबसे ज्यादा सामने आया था और ये कहा जा रहा था कि रेलवे भर्ती कराने के लिए लोगों से जमीन लिखवाई गई थी और उनके बदले कई लोगों को नौकरियां दी गई थी। और ये साल 2004 से साल 2009 के बीच हुआ था, जब RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव यूपीए के सरकार में देश के रेल मंत्री हुआ करते थे। इस पूरे मामले को लेकर गंभीर जांच पड़ताल चली, सीबीआई की रेड हुई, लालू परिवार का नाम सामने आया, bhola yadav की गिरफ्तारी हुई और अब bhola yadav को जमानत मिल चुकी है, जो कि लालू प्रसाद यादव के बेहद करीबी और हनुमान कहे जाने वाले हैं। तो इस खबर ने राजद को राहत की सांस लेने दी है, जहां पर ये एक अच्छी खबर राजद के लिए सामने आई है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। ना अपडेट्स के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।